नमस्कार, आप देख रहे हैं आरटी हलचल और मैं हूं आपके साथ वैशाली। आइए नजर डालेंगे आज की हेडलाइंस की ओर। रैन बसेरा में रुकने वाले लोग पी रहे हैं शराब, सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल। बड़े भाई ने छोटे भाई पर शराब के नशे में दराती से किया हमला, अस्पताल में भर्ती। सिंधी समाज की ओर से मैराथन दौड़ का हुआ आयोजन। और गड्ढे में गिरने से मोटरसाइकिल चालक घायल, अस्पताल में भर्ती। और अब खबरों को देखेंगे विस्तार के साथ। बुरहानपुर जिले के डाकवाड़ी के रैन बसेरा में रुकने वाले लोग शराब का सेवन कर रहे हैं, लेकिन जिम्मेदार इस और कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं। एक रुके हुए मुसाफिर का शराब पीता हुआ वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। बुरहानपुर डाकवाड़ी के रैन बसेरा में रुकने वाले लोग शराब का सेवन कर रहे हैं, लेकिन जिम्मेदार यहां पर किसी प्रकार से ध्यान नहीं दे रहे हैं। सोमवार दोपहर 1 बजे डाकवाड़ी के रैन बसेरा में नगर निगम के रिटायर्ड संपत्ति कर अधिकारी दयाराम सिक्करवार शराब पीते हुए नजर आए। अब यह वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। दरअसल वे इंदौर के रहने वाले हैं। उनके पेंशन के कार्य को पूर्ण करने के लिए वह बुरहानपुर आए हुए हैं। पिछले 3 दिनों से वह डाकवाड़ी के रैन बसेरा में रुके हुए हैं। यहां पर उनके द्वारा शराब पी जा रही है। जब मीडिया का कैमरा चमका तो वहां पर मौजूद एक व्यक्ति उनके पास रखी हुई शराब की बोतल अपने जेब में लेकर बाहर निकल गया, लेकिन जिम्मेदार अफसर इस ओर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। रैन बसेरा अब शराबियों का अड्डा बनता जा रहा है।
मैं अपनी पेंशन के प्रकरण में आया हूँ।
क्या करते थे आप पहले?
मैं संपत्ति कर अधिकारी था नगर निगम में।
कितने साल नौकरी की?
तीस, तैतीस साल।
तैतीस साल।
रिटायर हो गए ना?
रिटायर हो गए।
हाँ।
कहाँ पर रुके हो अभी?
हैं?
कहाँ पर रुके हो आप?
ये रहन बसेरा हूँ।
डाकवाड़ी वाले?
हाँ।
या शराब कौन पी रहे थे यहाँ पे?
नहीं, मैं, मैं छूता, मेरी तो तबीयत खराब है दो तीन दिन से। डॉक्टर की पर्ची भी पड़ी है क्या? एक डॉक्टर की पर्ची भी पड़ी है। बोल तबीयत दयाराम सिंह से करवा।
ये शराब की बोतल किसकी पड़ी थी यहाँ पे?
नहीं, मेरे को नहीं मालूम। मैं तो मैं यहाँ पढ़ा वो तो अभी लेके गया ना तुम्हारे सामने। तुम्हारा दोस्त था कौन था मैं नहीं जानता।
बुरहानपुर जिले के ग्राम डाबिया खेड़ा में शराब के नशे में बड़े भाई ने छोटे भाई पर दराती से हमला कर उसे गंभीर रूप से घायल कर दिया। घायल को उपचार के लिए जिला अस्पताल में भर्ती किया है, जहां पर डॉक्टरों की टीम उसका उपचार कर रही है।
के डाबिया खेड़ा में भाई ने छोटे भाई पर दराती से हमला कर उसे घायल कर दिया। प्राप्त जानकारी के अनुसार रविवार रात दस बजे बड़े भाई ने छोटे भाई पर शराब के नशे में दराती से हमला कर उसे घायल कर दिया। घायल को सोमवार सुबह 11 बजे जिला अस्पताल में भर्ती किया है। घायल धन्ना ने बताया कि मैं अपने घर में बैठा हुआ था, छोटा भाई चंदू शराब के नशे में आया और उसने मुझ पर दराती से हमला कर मुझे घायल कर दिया। डॉक्टरों की टीम घायल का जिला अस्पताल में उपचार कर रही है। पुलिस ने घायल के बयान दर्ज कर हमला करने वाले आरोपी की तलाश शुरू कर दी है।
पे?
झगड़ा हुआ अपना ये उसका भाई है। उसका बीवी बच्चे हमारे घर रहते थे। दारू पी के मार ठोक करते थे, उसका बीवी बच्चे पूरा हमारे घर में आ गए।
अच्छा।
देवर का सहारा लेके। हाँ, उनको मार दिया।
बुरहानपुर के सिंधी बस्ती क्षेत्र में सिंधी समाज की ओर से मैराथन दौड़ का आयोजन किया गया। सिंधी बस्ती से लालबाग तक मैराथन दौड़ हुई, जिसमें बड़ी संख्या में समाजजन शामिल हुए। यह दौड़ का आयोजन पहली बार कराया गया था। बुरहानपुर सिंधी बस्ती क्षेत्र से मैराथन दौड़ का आयोजन हुआ। रविवार सुबह 10 बजे सिंधी बस्ती क्षेत्र से मैराथन दौड़ का आयोजन हुआ। मैराथन दौड़ में बड़ी संख्या में महिलाएं और पुरुष शामिल हुए। दौड़ सिंधी बस्ती से लालबाग तक हुई। सिंधी समाज की ओर से यहां पहली बार आयोजन किया गया था, जिसमें सभी समाज जन शामिल हुए। बुरहानपुर के लालबाग थाना क्षेत्र के अवाचिन इंडिया स्कूल के पास गड्ढे में एक मोटरसाइकिल चालक गिरने से गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसको उपचार के लिए जिला अस्पताल में भर्ती किया है। घायल स्कूल की ओर से अपने घर जा रहा था, तब यह हादसा हुआ। बुरहानपुर के अवाचिन इंडिया स्कूल के पास गड्ढे में गिरने से मोटरसाइकिल चालक घायल हो गया। सोमवार दोपहर एक बजे अवाचिन इंडिया स्कूल के पास गड्ढे में मोटरसाइकिल चालक गिरने से गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसको एम्बुलेंस की मदद से उपचार के लिए जिला अस्पताल में भर्ती किया कराया। प्राप्त जानकारी के अनुसार घायल लालबाग का रहने वाला है, जिसका नाम कन्हैयालाल गोटे बताया जा रहा है, जो अवाचिन इंडिया स्कूल की ओर से लालबाग अपने घर की ओर जा रहा था, तब यह हादसा हुआ। डॉक्टरों की टीम घायल का उपचार कर रही है। बुरहानपुर के लोधीपुरा क्षेत्र में सरदार पटेल मंगल भवन में सरदार पटेल समाज जनों की ओर से गणगौर माता का उत्सव बड़े धूमधाम से मनाया जा रहा है। महिलाओं ने महाराष्ट्रियन निमाड़ी और गुजराती नृत्य कर माता की आराधना की, जिसमें भक्तजन भक्ति में लीन होकर झूमते हुए नजर आए। के लोधीपुरा के सरदार पटेल मंगल भवन में सरदार पटेल समाज जनों ने गणगौर माता का उत्सव मनाया। रविवार रात 9 बजे लोधीपुरा के सरदार पटेल मंगल भवन में सरदार पटेल समाज जनों ने गणगौर का उत्सव मनाया। महिला मंडल की अध्यक्ष लक्ष्मीबेन और ममता पाटीदार ने जानकारी देते हुए बताया कि गणगौर उत्सव की शुरुआत हो चुकी है। महिलाओं ने नृत्य कर माता गणगौर और ईश्वर जी को प्रसन्न करने का कार्य किया। यहाँ पर छह ग्रुपों ने अलग अलग डांस किया, जिसमें गुजराती, महाराष्ट्रियन और निमाड़ी नृत्य की महिलाओं ने प्रस्तुति दी। जिसके बाद महिलाओं ने सोमवार दोपहर एक बजे मतदान की शपथ भी ली।
बुरहानपुर जिले की जामा मस्जिद में रोजा इफ्तार के कार्यक्रम में बड़ी संख्या में समाज जन पहुंच रहे हैं, जो रोजदारों के साथ बैठकर भोजन कर रहे हैं। इसी के चलते समाज के सुरेंद्र सिंह और हर्षित ठाकुर भी पहुंचे।
बुरहानपुर जिले की जामा मस्जिद में इफ्तार करने के लिए बुरहानपुर जिले के ठाकुर सुरेंद्र सिंह उर्फ शेरा भैया हर्षित सिंह ठाकुर पहुंचे। जिले में रमज़ान का बड़ा ही पाक माह चल रहा है। रमज़ान माह पूरे 30 दिन का होता है। रोजदार इस माह रोज़े रखते हैं और अधिक मात्रा में इबादत की जाती है। इसी माह में 26वां रोज़ा बहुत अहम रोज़ा होता है और इस रात को इबादत की रात भी कहा जाता है।
बुरहानपुर जिले के बादरपुर के शिवधाम पर प्रख्यात सीहोर वाले कथावाचक पंडित प्रदीप जी मिश्रा के स्वास्थ्य ठीक होने की जानकारी मिलने पर क्षेत्रवासियों ने शिवजी का अभिषेक पूजन कर एक लोटा जल चढ़ाकर उनका स्वास्थ्य जल्द ठीक हो इसकी भगवान से कामना की।
बुरहानपुर जिले के बादरपुर स्थित शिवधाम पर प्रख्यात कथावाचक पंडित प्रदीप जी मिश्रा के जल्द स्वस्थ होने को लेकर योगेश चतुर्वेदी और क्षेत्रवासियों ने भगवान शिव जी को एक लोटा जल चढ़ाकर प्रख्यात कथावाचक सीहोर वाले पंडित प्रदीप मिश्रा जल्द स्वस्थ हो और वह कथा सुनाए, इसकी भगवान शिव से कामना की। पंडित योगेश चतुर्वेदी ने जानकारी देते हुए बताया कि प्रख्यात कथावाचक पंडित प्रदीप मिश्रा द्वारा कथा के माध्यम से लोगों को जानकारी दी जाती है। उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं होने की जानकारी मिली तो सभी क्षेत्र के लोग एकत्रित हुए और उन्होंने शिवजी का अभिषेक पूजन कर एक लोटा जल चढ़ाया। इस दौरान बड़ी संख्या में क्षेत्रवासी मौजूद थे।
इसी के साथ मुझे और मेरी टीम को दीजिएगा इजाजत। नमस्कार।